नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस प्लेटफॉर्म पर जहां हम Vision IAS की मंथली Magzine को कवर कर रहे हैं। तो इससे पहले हमने मई, जून, जुलाई और अगस्त माह की मंथली Magzine को कवर किया है और उसके डिटेल वीडियोस मैंने यूट्यूब पे अपलोड कर दिया है, जहां आप जाके उसको प्लेलिस्ट के माध्यम से आप देख सकते हैं, जिसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दूंगा। तो आज हम जो चालू करने जा रहे हैं सितंबर माह की मंथली Magzine है। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरा दिए हुए लेक्चर आपको अच्छे लग रहे होंगे मंथली Magzine के, जिससे आपको ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि कंफर्टेबल भी फील हो रहा होगा पढ़ते टाइम भी और वीडियो देखते टाइम भी। तो मेरा जैसे मैंने आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि मेरा जो तरीका रहता है पढ़ाने का वो लाइन टू लाइन इसका समझाने का तरीका है। मतलब कहने का कि अगर आप वीडियो देखें तो अच्छी बात है, ना भी देख पाएँ तो आप सुन के भी एक तरह से मंथली Magzine को कवर कर लें। और एडिशनल इसमें कुछ डाटा ऐड करने की ज़रूरत होती नहीं है, क्योंकि जो भी रहता है वो पर्याप्त इसमें रहता है, क्योंकि ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए परफेक्ट है ये जो Vision IAS के मंथली Magzine है। तो उस हिसाब से मैं इसमें कुछ ज़्यादा ऐड करता नहीं हूँ। और फिर जहाँ ज़रूरत होती है जो डाटा देने की, वो डाटा भी मैं ऐड करता हूँ, साथ ही साथ आपको समझाने का प्रयास भी करता हूँ ताकि आपके लिए सफिशियंट रहे, आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। तो मेरी एक <clears throat> मेरा एक सजेशन और है कि जैसे लोग the Hindu पढ़ रहे हैं और कह सकते हैं कि बहुत तरीके के पेपर पढ़ रहे हैं इसके लिए, Current affairs के लिए, तो मैं उनसे यही कहूँगा कि देखिए कोचिंग वाले जो मंथली Magzine बनाते हैं तो वो प्रिसाइज नोट्स की तरह बनाते हैं, मतलब उस महीने भर का पूरा निचोड़ आपको डेढ़ सौ पेज में दे रहे हैं। तो जब वो इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप उतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं? तो आप सिर्फ इसको पढ़ने की कोशिश करिए, क्योंकि एक इसका फायदा ये है कि आप जैसे इसको पढ़ रहे हैं तो आपको आपकी मेहनत बच रही है, साथ ही साथ आप एक महीने अगर पंद्रह दिन भी इसको आप लगातार पढ़ रहे हैं तो आपका वो चीज़ क्लियर हो रहा है। जो आप एक तरह से पर डे आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो वो उतना जितना आप प्रिसाइज करेंगे, उसको पूरी चीज़ देखेंगे, उससे अच्छा आप इसी को पढ़िए मंथली Magzine, क्योंकि इसमें भी उतनी ही मेहनत करते हैं और आपसे ज़्यादा एक्सपर्ट टीचर्स लगे होते हैं मंथली Magzine को बनाने के लिए, है ना। उसमें कौन से टॉपिक जरूरी है, कौन से नहीं जरूरी है, कौन अन्यथा है, किसको निगलेक्ट करना है, तो वो सारी चीज़ों के हिसाब से एक मंथली Magzine बनाई जाती है, है ना। अगर आप टॉपर्स के वीडियोस भी देखेंगे, जैसे आप बाजीराम के टॉपर्स हैं अपना जो फर्स्ट सबसे कम उम्र के जो आईपीएस बने, उन्होंने भी कहा है कि जो रोज़ डेटा पढ़ते हैं, मतलब एग्जाम पेपर पढ़ते हैं तो Current affairs के लिए, उससे अच्छा है कि आप मंथली Magzine पकड़िए, क्योंकि वो सफिशियंट डाटा रहता है और आप अगर उसको रोज पढ़ते हैं तो आपका वो मेमोराइज ज़्यादा होता है। तो मेरा आपसे बस यही कहना है कि आप इधर उधर की चीज़ों पे फोकस करने के बजाय एक Current affairs के लिए सिर्फ मंथली Magzine पर ही फोकस करें, क्योंकि कोई आप एक Magzine जैसे आप उठाते हैं तो आप उसी में कंसंट्रेट किए रहेंगे तो आपके लिए वो ज़्यादा सही रहता है। क्योंकि कोचिंग वाले भी आपको तो पता है हर एक चीज़ को प्रिसाइज करके आपको उपलब्ध कराते हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि इतना ज़्यादा एक सिलेबस का वर्डन हो जाता है कि और चीज़ें पढ़ना उतना आसान नहीं होता है। तो इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि आप वीडियो के माध्यम से आप इसको देख के सुन के भी आप समझ सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर चालू करते हैं। आज के लेक्चर में जो हमारा पहला टॉपिक रहेगा Polity एंड गवर्नेंस का। तो लेक्चर चालू करने से पहले हम उसके एक तरह से विषय सूची देख लेते हैं।
तो राज्य व्यवस्था एवं शासन में हमारा जैसे आज का पहला टॉपिक है नारी शक्ति वंदन में, जिसका संविधान में एक सौ छठवां संविधान संशोधन अधिनियम 2023 जो किया गया है, वो अमेंडमेंट किस हिसाब से किया गया है, इसमें नारी शक्ति वंदन में क्या क्या सुधार किए गए, कौन कौन से टॉपिक जोड़े गए हैं, क्या इसमें अमेंडमेंट किया गया, उसके बारे में हम देखेंगे। और ये एक साथ चुनाव जो एक तरह से कह सकते हैं भारत सरकार की जो कोशिश है कि विधानसभा और आप कह सकते हैं कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव साथ में हो, जिससे खर्चा भी बढ़े और जो एक तरह से कह सकते हैं कि जो टाइम जाता है चुनाव माहौल में नेताओं का, उससे टाइम कम हो जाए और साथ ही साथ देश की सेवा विकास में भी एक तरह से अवसर मिल सके। उसके लिए एक साथ चुनाव में क्या क्या पॉइंट है वो देखेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और चुनाव में क्या क्या हो सकता है, व्यक्तिगत अधिकार है ना, और संसद का सचिवालय। और संक्षिप्त सुर्खियों में देखेंगे जैसे पाकिस्तान से आए 108 प्रवासियों को गुजरात में नागरिकता प्रदान की गई है ना। संसद विधायकों की अयोग्यता के बारे में देखेंगे, राज्यसभा उपसभापतियों का पैनल, जेल सुधार और वर्ष 2014 से पहले भ्रष्टाचार के मामलों में दोषी लोक सेवकों की गिरफ्तारी को संरक्षण नहीं मिलेगा। तो ये महत्वपूर्ण जो टॉपिक है उनको हम पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। और साथ ही साथ आज हम और कवर करेंगे अंतर्राष्ट्रीय संबंध, ताकि आपके लिए क्या रहे कि प्रिसाइज जो एक तरह से कह सकते हैं कि आपको ज़्यादा मतलब इधर उधर दौड़ना ना पड़े, एक ही वीडियो में ज़्यादातर मैं एक तरह से कह सकते हैं कि कवर करने की कोशिश करूंगा। तो इसमें भारत और जी ट्वेंटी के बारे में देखेंगे जो हुआ है, जैसे नई दिल्ली घोषणा पत्र हुआ है, भारत मध्य पूर्व यूरोपीय आर्थिक गलियारा हो गया है ना, अफ्रीकी संघ जी ट्वेंटी के एक अस्थायी सदस्य बना है, विश्व को एकजुट करने वाले देश के रूप में भारत है ना। तो ये जो महत्वपूर्ण टॉपिक है इनको पढ़ते हुए हम आगे बढ़ेंगे। <clears throat> तो हमारा आज का जो पहला टॉपिक है राज्य व्यवस्था एवं शासन में, वो है आपका नारी शक्ति एवं बंधन। तो इसको शुरू करेंगे। तो इस सुर्खियों में क्या है, इसके पीछे क्या वजह है, तो जैसे संविधान में आप देख सकेंगे एक सौ छठवां संविधान संशोधन अधिनियम 2023 पारित किया पारित किया गया। तो इसका उद्देश्य क्या था, लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभाओं में महिलाओं को एक तिहाई सीटों का आरक्षण प्रदान करना। तो एक सौ अट्ठाईसवें संविधान संशोधन दो हजार संशोधन विधेयक 2023 के रूप में इसे पेश किया गया है। तो अधिनियम में जो मुख्य प्रावधान थे वो क्या है, इसको हम देख लेते हैं। तो इस अधिनियम के तहत संविधान संशोधन में निम्नलिखित संशोधनों को लिया गया, जैसे अनुच्छेद दो सौ उनतालीस डबल ए, जिसमें दिल्ली विधानसभा में महिलाओं को आरक्षण प्रदान किया जाएगा। संविधान में नए अनुच्छेद जोड़े गए, जैसे 330 ए, जिससे लोकसभा में महिलाओं का आरक्षण, 330 में लोकसभा में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित कुल सीटें, अनुच्छेद 332 से राज्य विधानसभा में महिलाओं के लिए आरक्षण है ना, और अनुच्छेद 332 के तहत राज्य विधानसभा में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के आरक्षित सीटों की महिलाओं के आरक्षण का प्रावधान किया गया। तो ये आपके लिए जानना जरूरी है, क्योंकि प्रीलिम्स में ये पूछा जा सकता है, क्योंकि आजकल देख रहे हैं महिलाओं से जुड़े मुद्दे इतने हाईलाइटेड हो जाते हैं कि उनसे रिलेटेड जो भी न्यूज आती है वो एग्जाम में है ना, और साथ ही साथ आपके वे कानून में भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हो जाते हैं।
तो 333 से लोकसभा में सीटों के लिए महिलाओं का आरक्षण है। 330 में क्या है, लोकसभा में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित कुल सीटों पर भी महिलाओं का आरक्षण रहेगा। इसी तरह 332 में राज्य विधानसभाओं के लिए रहेगा और अनुच्छेद तीन सौ बत्तीस ए में राज्य विधानसभाओं के लिए रहेगा महिलाओं के लिए। और 332 के तहत क्या रहेगा कि राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों एस टी एस सी की कुल आरक्षित सीटों पर भी महिलाओं के लिए आरक्षण प्रावधान किया गया। अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में महिलाओं के लिए क्या किया गया, इसमें पहली जनगणना आयोजित हुई थी, इसके आधार पर परिसीमन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ये लागू होगा। इसके तहत और क्या क्लॉज जोड़े गए, जैसे सूर्यास्त खंड सनसेट क्लॉज में क्या रहेगा कि इस आरक्षण कानून होने लागू, कानून जब लागू हो जाएगा उसके पंद्रह वर्ष तक जारी रहेगा, है ना। और संसद कानून बनाकर महिलाओं के लिए आरक्षण की अवधि को आगे भी कर सकता है। अवधि रोटेशन प्रत्येक आगामी परिसीमन के बाद किया जाएगा और साथ ही साथ मौजूदा विधानसभाओं और लोकसभा के विघटन तक किसी भी प्रतिनिधित्व को ये प्रभावित नहीं करेगा। हालांकि मतलब कहने का कि ठीक है ये सब जो लाया जा रहा है तो उसके पीछे ऐसी आवश्यकता क्यों है कि महिला आरक्षण को लाने की जरूरत पड़ रही है। तो देखा जाए तो महिलाओं की जो लोकसभा या संसद में जो उपस्थिति है वो पंद्रह परसेंट से भी कम है, है ना। औसत प्रतिनिधित्व केवल आठ परसेंट है। वहीं मिजोरम जैसे देशों में एक भी महिला विधायक नहीं है, है ना। अंतर संसदीय संघ के अनुसार भारत में निम्न सदन यानी लोकसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश जैसे पड़ोसी पड़ोसी देशों से भी कम है। मतलब यहाँ महिलाओं का प्रतिशत ज़्यादा है, है ना। अब विश्व आर्थिक मंच पर ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में भारत के खराब प्रदर्शन का एक मुख्य कारण ये भी है। और जैसे हमारे देश में क्या है कि पुरुष पुरुष सत्तात्मक प्रकृति के कारण राजनीतिक दलों में पुरुषों का ज़्यादा वर्चस्व है, महिलाओं का उतना नहीं है। धन और बाहुबल जैसी बाधाओं का सामना करना पड़ता है। महिलाओं से संबंधित मुद्दाओं का समावेशन भी नहीं है इसमें। स्थानीय स्तर पर आरक्षण से लाभ हो जाने से क्या होगा, महिलाओं को उल्लेखनीय, महिलाओं के जो प्रतिशत के रूप में जो जिम्मेदारी होगी उसमें उल्लेखनीय वृद्धि होगी और साथ ही साथ क्या होगा कि महिलाओं का वर्चस्व भी बढ़ेगा। महिला नेतृत्व वाले विकास को भी बढ़ावा मिलेगा। अगर जिससे आप जनप्रतिनिधि में भागीदारी मिलेगी तो उससे रिलेटेड जितने भी डेवलपमेंट है उनसे भी बराबर मिलेगा। और इस अधिनियम को लेकर कुछ चिंताएं भी व्यक्त की गई हैं, तो उसमें क्या है कि ये समानता के खिलाफ है, है ना, क्योंकि आप महिला पुरुष को बराबर करना चाहते हैं लेकिन एक तरह से आप ऐसा कर रहे हैं कि आरक्षित सीट दे रहे हैं, तो इस योग्यता पे आप प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाएंगे, है ना। साथ ही साथ मतदाता के चयन के अधिकार पर भी प्रभाव पड़ेगा कि उनको महिलाओं को नहीं चुनना है लेकिन वो सीट महिलाओं की है तो उनको मजबूरी में चुनना पड़ सकता है, तो इससे भी उनको दिक्कत जाएगी। गैर सजाती समूह भी होगा, है ना। महिलाओं के लिए राजनीतिक सशक्तिकरण पर कम प्रभाव होगा। चुनावी सुधारों के मार्ग में कुछ बड़ी विद्यमान आ जाती, जैसे राजनीतिक अपराधीकरण, राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र का अभाव और राज्यों में असमानता। अगर देखा जाए तो वर्ष 2018 की महिला आरक्षण विधेयक में प्रत्येक राज्य में केंद्र शासित में एक बटे तीन सीट आरक्षित करने का प्रावधान किया गया था। इसके विपरीत वर्तमान में एक बटे तीन से तीन सीटों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है और सीटों का रोटेशन किया जाएगा, जो भी एक तरह से खतरा ही है। और साथ ही साथ राज्यसभा विधानसभा में आरक्षण से भी एक तरह से कोई प्रावधान नहीं है।
आगे की राह में क्या किया जा सकता है कि समान समय पर कार्यान्वयन किया जाए और क्षमता निर्माण को एक तरह से मार्गदर्शन दिया, जिससे महिलाओं का प्रशिक्षण भी हो और उनके नागरिक समाज एवं अन्य संस्थानों को भी शामिल किया जा सके। तो ये हमने ये महिला विधेयक हो गया जो दो हज़ार तेईस में आया था। अब हम देखेंगे एक साथ चुनाव यानी सिमल्टेनियस इलेक्शन, इसके बारे में क्या क्या दिए गए हैं प्रावधान। भूतपूर्व राष्ट्रपति श्री राम श्री श्री रामनाथ कोविंद ने के नेतृत्व में आठ सदस्यीय समिति का गठन किया गया था, है ना, किया गया है। यह समिति एक साथ चुनाव कराने की संभावनाओं की जांच करेगा और इस पर सिफारिश भी करेगा। तो एक साथ चुनाव के बारे में हम देख लेंगे कि ये क्या है। तो लोकसभा, राज्य विधानसभा और नगरपालिकाओं और पंचायतों को चुनाव को एक साथ संपन्न कराया जाए। ऐसे होने पर किसी भी विशेष निर्वाचन क्षेत्र के मतदाता इन सभी चुनावों के लिए एक ही दिन मतदान करेंगे, है ना। इस चुनाव का आशय यह है कि संपूर्ण देशों में सभी चुनाव के दिन एक ही दिन है, जिससे मौजूदा व्यवस्था के अलग अलग चरणवार तरीके से आयोजित किया जा सकता है, जिससे क्या होगा कि एक ही दिन में विधानसभा लोकसभा के लिए मतदान करें, जो समय की बचत होगी, धन की बचत होगी और जो व्यापक एक तरह से माहौल पूरा बना रहता है चुनाव को लेकर हाइप बनी रहती है, उससे भी थोड़ा छुटकारा मिलेगा। एक साथ चुनाव के पक्ष में तर्क क्या क्या है, जैसे बार बार आदर्श आचार संहिता लागू करने में शासन व्यवस्था पर प्रभाव पड़ता है ना, लोगों के जनजीवन पर भी प्रभाव पड़ता है, जो ज़रूरतें होती हैं साथ में कहीं आने जाना, क्योंकि आचार संहिता में एक साथ ग्रुप बना के लोग नहीं घूम सकते, तो इससे दिक्कत होती है। चुनावों के आयोजन में भारी खर्च होता है, जिससे भी बहुत ज़्यादा एक तरह से कह सकते हैं कि लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए का औपचारिक व्यय किया जाता है। अगर एक ही साथ ही सारे चुनाव हो जाएं तो जो अतिरिक्त व्यय होता है उससे अलग से विकासात्मक कार्यों में लगाया जा सकता है। सुरक्षा कर्मियों की लंबी अवधि तक चुनाव ड्यूटी में तैनाती हो जाती है, जैसे अब स्कूल के टीचरों की, कॉलेज के प्रोफेसर हो गए, जो गवर्नमेंट के और एम्प्लॉय होंगे, उनको ज़्यादातर क्या होता है कि चुनाव में ड्यूटी लगा देने से पुलिस कर्मचारी होंगे तो व्यवस्था भी चौपट होती है, क्योंकि स्कूलों में छुट्टी होती है चुनावों के कारण बार बार, तो बच्चों का भविष्य भी एक शिक्षा में स्तर में भी थोड़ा डिस्टर्बेंस होती है और सरकारी जितने भी दफ्तर होते हैं वहाँ भी देरी होती है। अब किसी इमरजेंसी के कारण अगर वहाँ कुछ काम हुआ तो दफ्तरों में छुट्टी होने के कारण या फिर दफ्तरों के जो कर्मचारी हैं उनके चुनाव ड्यूटी हो जाने के कारण उन पर एक तरह से कह सकते हैं कि दबाव बढ़ जाता है डबल काम करने का। अन्य मुद्दे में जैसे सामान्य जनजीवन बाधित होता है, है ना, ध्रुवीकरण की और कई बार चुनाव देश में ध्रुवीकरण की वजह बन जाते हैं, जिससे क्या होता है जातिवाद, सांप्रदायिकता, भ्रष्टाचार और क्रोनी कैपिटलिज्म की समस्या को भी बढ़ावा मिल जाता है, जो एक तरह से बहुत ही गलत बात है। एक साथ चुनाव करने में चुनौतियां क्या क्या हैं, जैसे संचालन संबंधी चुनौतियां होती हैं ना, क्योंकि पहली बार एक साथ चुनाव कराने को कुछ राज्य विधानसभाओं की मौजूदा अवधि में बढ़ोतरी या कमी करनी पड़ेगी। इस कार्य में कई संवैधानिक और वैधानिक समस्याएं भी मौजूद हैं। साथ ही साथ क्या होगा, अविश्वास प्रस्ताव सहित चुनाव, उपचुनाव आदि में संबंधित संविधान के कई प्रावधानों को संशोधन करना पड़ेगा। इससे लॉजिस्टिक और वेयर हाउसेज से जुड़ी समस्याएं भी पैदा पैदा हो सकती हैं। मतदाताओं के व्यवहार पर भी प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि क्षेत्रीय मुद्दे राष्ट्रीय मुद्दे पर हावी हो जाएंगे, आमजन इस विचार से परिचित नहीं होंगे और विभिन्न सारी कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था पर प्रभाव पड़ेगा, रोजगार के अवसर भी इससे कई तरह के सृजित भी होंगे।
एक साथ चुनाव की सिफारिश के जैसे विधि आयोग की एक सौ रिपोर्ट जो थी उन्नीस सौ निन्यानवे में उसने भी एक तरह से तर्क दिया था। कार्मिक लोक शिकायत और कानून एवं न्याय संबंधी संसदीय स्थायी समिति ने भी उन्यासवीं रिपोर्ट में अपने दो चरण चुनाव या फिर एक चरण चुनाव के लिए कह सकते हैं कि सिफारिश की थी। नीति आयोग जो 2017 में थे उसने भी दो चरण में संपन्न चुनाव कराने के लिए एक तरह से कहा था, जिससे क्या हो गया विश्वास प्रस्ताव के साथ विश्वास प्रस्ताव भी प्रस्तुत किया जाता कि वैकल्पिक सरकार का गठन बना रहे, है ना। विधि आयोग ने भी मसौदा रिपोर्ट 2018 में बोला था चुनावों के लिए समन्वय फ्रेमवर्क के लिए। तो निष्कर्ष में कह सकते हैं कि सरकार जिस तरह से एक चुनाव कराने के विचार पर आगे काम कर रही है, उसके लिए आवश्यक हो जाएगा कि किसी निर्णय पर पहुंचने के लिए गहन और पारदर्शी तरीके से विचार विमर्श किए जाएं। इस दौरान हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि हमारी लोकतांत्रिक प्रक्रिया अक्षुण्ण भी बनी रहे। तो ये हमारा एक साथ चुनाव कराने के बारे में हो गया। हमारा जो आज का तीसरा टॉपिक है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और चुनाव। तो इसमें क्या है कि स्विट्जरलैंड के राजनीतिक दलों ने संघीय चुनावों के लिए अपने अभियानों में एआई का सीमित उपयोग की सहमति व्यक्त की है, जिससे उन्हें एक आचार संहिता पर भी हस्ताक्षर किए हैं। तो एआई क्या होता है? ये किसी मशीन या डिवाइस द्वारा तर्क करने, सीखने, योजना बनाने और रचनात्मकता को प्रदर्शित करने जैसे मानवीय कार्यों को सक्षम करने में इनमें क्षमता होती है। तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया। तो ये एआई की क्या भूमिका होती है? चुनावी भूमिका जैसे भविष्य भविष्यवाणी करने वाला या मॉडल बन जाता है, जिससे जनसंख्या की मतदान पैटर्न और अन्य मुद्दों के कारकों को ध्यान में रखा जा सकता है ना। सोशल मीडिया का विश्लेषण किया जाता है, जिससे सोशल मीडिया आउटरीच कार्यक्रम भी शुरू कर सकते हैं। व्यक्तिकरण में क्या होता है? विशिष्ट मतदाताओं और उनकी रुचियों, पसंद और गुणों के आधार पर संवाद तैयार करना, क्योंकि आज वर्तमान समय में देखेंगे तो जो आपके डाटा होते हैं वो इतनी तेजी से मतलब कह सकते हैं डिजिटल डिजिटलीकरण हुए हैं कि हर किसी के पास आपके डाटा है। तो इससे क्या होगा कि मतदाताओं की रुचियों पसंदों के आधार पर संवाद तैयार करना आसान हो जाता है, जिससे उनको कह सकते हैं कि मैनिपुलेट करने में फायदा मिलता है। डेटा का रियल टाइम विश्लेषण हो जाता है, जिससे क्या होता है सोशल मीडिया के रुझानों, भावनाओं और इन्फ्लुएंसर से संबंधित डेटा का रियल टाइम मूल्यांकन कर सकते हैं, जिससे चुनाव अभियानों में संदेश प्रसारित करने के तरीकों तक लोगों को पहुंचाने के लिए एक तरह से कार्यक्रम में बदलाव किए जा सकते हैं। दक्षता में वृद्धि होती है, चुनाव प्रसार तेजी से होता है, कम समय में अधिक लोगों पर प्रभाव डाल सकते हैं। भागीदारी भी बढ़ती है, जिससे क्या होता है मतदाता को जागरूक बनाना और लामबंद करना आसान हो जाता है। और चुनाव में एआई से जुड़ी चिंताओं में क्या है, पहला हेर फेर, सार्वजनिक हस्तियों को बदनाम किया जा सकता है या फिर उन्हें ब्लैकमेल किया जा सकता है, है ना। चुनावी प्रक्रिया में जन विश्वास की कमी आ सकती है, क्योंकि लोकतांत्रिक संस्थानों चुनावी प्रक्रिया पर जनता के विश्वास को कमजोर कर सकता है। विनियमन का अभाव होगा, सटीकता और डेटा की गुणवत्ता, जिससे क्या होता है उपलब्ध डेटा की गुणवत्ता और मात्रा में भी बाधा उत्पन्न हो सकती है, है ना। साइबर सुरक्षा संबंधी कमियां होंगी, है ना। डेटा सुरक्षा संबंधी चिंताएं बढ़ सकती है और साथ ही साथ साइबर सुरक्षा संबंधी अवसंरचना और डेटा भंडारण के संसाधनों की कमी के बढ़ते साइबर हमलों के कारण हो सकता है, है ना। तो ये हो गया।
आगे की राह में क्या किया जा सकता है कि विनियामकी फ्रेमवर्क, स्पष्ट विनियामकी फ्रेमवर्क लागू करना चाहिए, है ना। ईसीआई को सशक्त बनाना चाहिए, जिससे क्या होगा, प्रकटीकरण आवश्यकताओं को अनिवार्य बना दिया जाए, नवाचार और पता लगाना, डीप फेक कंटेंट की पहचान करने और मतदान से संबंधित दुष्प्रचार अभियानों का पता लगाने के लिए नवाचार को बढ़ावा देना, है ना। अनुकूलता प्रतिक्रिया, जिससे क्या होगा, चुनावी प्रतिक्रिया की विश्वसनीयता को बनाए रखने के लिए त्वरित प्रक्रिया देनी चाहिए। हमारा जो अगला टॉपिक है व्यक्तित्व अधिकार। तो इसमें क्या है कि निजता के अधिकार और संपत्ति के अधिकार के तहत और उसके व्यक्तित्व की रक्षा के अधिकार से भी है। तो इसमें क्या होगा, नाम, आवाज, हस्ताक्षर, छवियों ये जनता द्वारा आसानी से पहचानी जाने वाली किसी अन्य विशेषता को व्यक्त करते हैं जो किसी सेलिब्रिटी के व्यक्ति के व्यक्तित्व का प्रतीक है। तो भारत में व्यक्तित्व अधिकार क्या होता है, तो इसको लेकर किसी स्पष्ट कानून का उल्लेख नहीं है, है ना। निजता के अधिकार और संपत्ति के अधिकार में तत्व विद्यमान है ना। तो व्यक्तिगत अधिकार में दो प्रकार के अधिकार शामिल, जैसे पब्लिसिटी का अधिकार होता है या ट्रेडमार्क्स अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे और कॉपीराइट अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन जैसे कानूनों द्वारा शासित होता है। और दूसरा है निजता का अधिकार, जो संविधान के अनुच्छेद 21 और न्यायमूर्ति के एस पुट्टास्वामी मामले में 2018 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए फैसलों के तहत ये शासित होता। और कुछ ऐसे व्यक्तित्व अधिकार होते हैं जो मरणोपरांत दिए जाए, जैसे प्रतीक और नाम, जैसे आप शौर्य चक्र दिया जाता है, है ना, और आर्मी में दिया जाता है, है ना। भारतीय दंड संहिता में दंड मानहानि के मुकदमा दायर कर सकता है जो अपमान सामग्री, अपमानजनक सामग्री प्रकाशित करता है, है ना। ट्रेडमार्क कानून भी होता है, यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है जो पीड़ित, जिसका ट्रेडमार्क का दुरुपयोग होता है, उस व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा दायर हो सकता है, है ना। और न्यायिक व्याख्याएं में क्या है, जैसे टाइटन इंडस्ट्रीज बनाम राजेश कुमार ज्वेलर्स 2012 में व्यक्ति की छवि को सार्वजनिक रूप से गलत तरीके से पेश करने से उसका गलत इस्तेमाल नहीं करने का अधिकार शामिल है। दीपा जयकुमार बनाम एस ए एल विजय मामला जो 2019 में आया था, उसमें भी बताया गया था कि उस व्यक्ति के व्यक्तित्व अधिकार उसके कानून उत्तराधिकारियों को विरासत में नहीं मिल सकते, है ना। तो ये मद्रास हाई कोर्ट का निर्णय था, है ना। साक्षी मलिक बनाम वेंकटेश्वर, है ना, क्रिएशंस प्राइवेट लिमिटेड और अन्य मामला जिसमें बॉम्बे हाई कोर्ट का ही एक तरह से कह सकते हैं कि निर्णय आया था। अरुण जेटली बनाम नेटवर्क सोल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड और अन्य, जिसमें दिल्ली हाई कोर्ट ने निर्णय दिया था, है ना। तो ये भारत में व्यक्तिगत व्यक्तिगत अधिकारों को लागू करने में आने वाली चुनौती में जैसे है संविधान के साथ टकराव की स्थिति हो जाती है। अनुच्छेद उन्नीस के तहत नागरिकों को जानने के अधिकार के मध्य टकराव की स्थिति पैदा होती है। कानूनी फ्रेमवर्क का अभाव है, व्यक्तिगत अधिकारों के अलग के अलग अलग पहलुओं को शासित करने के लिए कोई व्यापक कानूनी फ्रेमवर्क नहीं है। डार्क पैटर्न जिससे एआई को विनियमित करना मुश्किल हो जाता है। तो निष्कर्ष में देखेंगे कि व्यक्तिगत अधिकारों में कई पहलुओं को शामिल किया जाता है। इनमें निजता के अधिकार और पब्लिसिटी के अधिकार से लेकर मानहानि व उत्पीड़न से मुक्त होने का अधिकार भी शामिल है। ये केवल कानूनी मामले नहीं है, बल्कि मानव गरिमा और व्यक्तिगत स्वायत्तता के मौलिक सिद्धांतों के मूर्त रूप से है।
अब हमारा जो आज का पांचवा टॉपिक है संसद का सचिवालय है ना, सेक्रेटेरिएट ऑफ द पार्लियामेंट, तो इसको हम देखेंगे। इसके सुर्खियों में रहने की वजह क्या है कि भारतीय संसद के गठन के पचहत्तर वर्ष पूरे हो चुके हैं, जिससे उनके विधायक एक तरह से सुर्खियों में है। तो संवैधानिक प्रावधान में क्या होता है, अनुच्छेद अंठानवे में संसद में प्रत्येक सदन का अलग सचिवालय स्टाफ होगा, है ना। संसद कानून द्वारा संसद के प्रत्येक सदन के सचिवालय कर्मचारियों की भर्ती, नियुक्ति तथा उनकी सेवा आदि की शर्तों को विनियमित कर सकती है, है ना। यह अनुच्छेद संसद के दोनों सदनों के लिए सम्मिलित पदों के सृजन का भी अनुमति देता है। अनुच्छेद एक सौ सतासी क्या करता है कि इस अनुच्छेद के तहत राज्य विधानमंडलों के सचिवालय के लिए अनुच्छेद अंठानवे के तहत ही प्रावधान किए गए। राज्यसभा और लोकसभा में उन्नीस सौ बावन में अस्तित्व में आई थी। हालांकि क्या है कि लोकसभा के सचिवालय को संसदीय सचिवालय कहा जाता है और राज्यसभा के सचिवालय को राज्य परिषद सचिवालय किया जाता है। और वर्ष उन्नीस सौ चौवन में क्या किया था, दोनों सचिवालयों के नाम बदलकर क्रमशः राज्यसभा सचिवालय और लोकसभा सचिवालय कर दिया गया। तो सचिवालय के कार्य क्या होते हैं, जैसे आपका दिया गया इसमें वेतन भुगते वेतन एवं अन्य भुगतान किया जाता है, विभिन्न संसदीय समितियों समितियों के संचालय की सेवाएं प्रदान करना, है ना, महासचिव द्वारा पीठासीन अधिकारी को को सहायता और सलाह देना, अनुसंधान और संदर्भ सामग्री तैयार करना, साथ ही साथ सदनों की प्रतिदिन कार्यवाहियों को रिकॉर्ड करना और सचिवालय सहायता उपलब्ध कराती होगी। इसकी संरचना में देखेंगे तो जो लोकसभा सचिवालय होता है उसमें लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा सचिवालय के मार्गदर्शन और नियंत्रण कार्य करता है। इसका प्रशासनिक प्रमुख जो होता है लोकसभा का महासचिव होता है। भारतीय शर्तें में देखेंगे तो लोकसभा सचिवालय नियम उन्नीस सौ पचपन द्वारा शासित होती है। इसके नियम में राष्ट्रपति ने लोक सेवा लोकसभा अध्यक्ष के परामर्श से प्रख्यापित किया था। ये जो नियम है सचिवालय के स्टाफ और संरचना का प्रावधान करते हैं, जिसे सभी पदों पर लोकसभा अध्यक्ष नियुक्तियां करेगा और महासचिव या सचिवालय के किसी अन्य अधिकारी को सौंप सकता है, ताकि इसकी नियुक्तियां लोकसभा अध्यक्ष या सचिवालय में नियुक्त करने संबंधी अधिकार भी हो सकते हैं। राज्यसभा सचिवालय में राज्य का सभापति क्या होता है, प्रशासनिक नियंत्रण में कार्य करता है, इसका प्रमुख महासचिव होता है, है ना। और भर्ती नियम एक भर्ती जो नियम होता है ये सचिवालय भर्ती नियम उन्नीस सौ सत्तावन द्वारा शासित होता है। इन नियमों को राष्ट्रपति राज्यसभा और सभापति के परामर्श से प्रख्यापित कर सकता है। तो ये हो गया, है ना। तो और आगे में देखेंगे इसमें तो सचिवालय से संबंधित कमियां क्या है, जैसे कानूनी फ्रेमवर्क की अनुपस्थिति, है ना। अनुच्छेद अंठानवे के तहत अभी भी ऐसा कोई कानून पारित नहीं किया गया है जो संसद के किसी भी सदन के सचिवालयी कर्मचारियों की भर्ती और सेवा शर्तों को विनियमित करता हो। स्वायत्तता की कमी है, है ना। साथ ही साथ स्वतंत्र कैडर की अनुपस्थिति भी है इसमें। निष्कर्ष के तौर पर देखेंगे तो संसदीय सचिवालय अपने समर्पित समर्पित प्रयासों से यह सुनिश्चित करता है कि सरकार का कामकाज सुचारू रूप से चलता रहे। साथ ही यह सुनिश्चित करता है कि कानून बनाने की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाए तथा जवाबदेही और पारदर्शिता एवं प्रतिनिधित्व की सिद्धांत को बहाल रखें।
संक्षिप्त सुर्खियों में क्या है कि पाकिस्तान से आए 108 प्रवासियों को गुजरात में नागरिकता प्रदान की गई है। तो इसमें क्या है, आपके लिए जो जरूरी है और नागरिकता के लिए जैसे संवैधानिक प्रावधान जो संविधान के भाग दो में उल्लिखित है, जो अनुच्छेद पाँच छः सात आठ में नागरिकता के विस्तार से प्रावधान किया गया है ना। अनुच्छेद ग्यारह संसद को नागरिकता के अधिग्रहण और समाप्ति से संबंधित प्रावधान का भी अधिकार देती है, है ना। तो यह सामान्यतः बारह वर्षों में भारत में निवास रहा हो आवेदन के, जैसे कोई भी विदेशी जो देशीकरण द्वारा भारत की नागरिकता प्रदान कर सकता है, बशर्ते वह सामान्यतः बारह वर्षों से अधिक भारत में रहा हो, है ना। आवेदन की तारीख तारीख से ठीक पहले बारह महीने की अवधि के दौरान भारत में रहा हो और इन बारह महीनों के पहले चौदह वर्षों में कुल मिलाकर ग्यारह वर्ष भारत में रहा हो। नागरिकता अधिनियम 1955 की तीसरी अनुसूची में निर्दिष्ट अन्य पात्रताएं भी दी गई हैं। तो ये हो जाएगा भारत में नागरिकता प्रदान करने के तरीके। हमारा जो दूसरा है संसद विधायकों की अयोग्यता। तो इसमें क्या है कि कर्नाटक हाईकोर्ट ने हासन निर्वाचन क्षेत्र में लोकसभा सदस्य के चुनाव को अमान्य घोषित कर दिया, क्योंकि इन पे भ्रष्टाचार का दोष पाया गया है ना। तो जो आरपीए उन्नीस सौ इक्यावन यानी लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा उन्नीस सौ पचावन इक्यावन के तहत हाईकोर्ट ने कुछ आधारों पर अन्य चुनाव को अमान्य घोषित किया है। जैसे एक बार चुनाव अमान्य घोषित होने सदस्य को अपना पद त्यागना होता है ना, तो हाई कोर्ट के फैसले से असहमत होने पर ये सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर सकते हैं। तो अयोग्यता के कारण क्या है, तो इसमें दो वर्ष से अधिक कारावास की सजा हो सकती है, जिससे उस सजा की अवधि तथा इसके अतिरिक्त छह साल चुनाव लड़ने में प्रतिबंध हो सकता है, है ना। संविधान की दसवीं अनुसूची में दल बदल के आधार पर अयोग्यता का प्रावधान किया गया है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ दो एक और एक सौ पंचानवे एक में भी संसद सदस्य और विधानसभा सदस्य की अयोग्यता से संबंधित प्रावधान है। इसके साथ लाभ का पद धारण करना, मानसिक रूप से अस्वस्थ होना और दिवालिया होना या वैध नागरिक न होना भी एक तरह से संसद की सदस्यता को छीनने के लिए पर्याप्त आधार है। तीसरा टॉपिक है राज्यसभा उपसभापतियों का एक पैनल। ये क्या है कि इसका जो गठन है राज्यसभा में सभापति ने उपसभापति का पैनल गठन किया, जिसकी क्या विशेषता है, इसके सभी सदस्य महिलाएं हैं। तो सभापति राज्यसभा सांसदों में से उपसभापतियों के पैनल के सदस्यों को नामित करता है ना। उपसभापति में कोई भी एक सदन की अध्यक्षता करता है, है ना। उपसभापति का रिक्त होने पर स्थिति में वो सदन की अध्यक्षता नहीं कर पाता। ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति सभापति के कर्तव्यों का निर्वहन करने के लिए राज्यसभा के किसी एक सदस्य को नियुक्त करता है। तो ये पैनल जो इस सुर्खियों में होने की वजह है क्योंकि इसमें सभी महिलाएं हैं। जेल सुधार में क्या किया गया है कि अत्यधिक भीड़ भाड़ देश में जो औसत ऑक्यूपेंसी दर है 130 प्रतिशत है। जेल में कुल बंद कैदी सतहत्तर दशमलव एक प्रतिशत विचाराधीन है, है ना। कर्मचारियों की कमी, ये अगर आपको ध्यान होगा तो हमने जून माह की जो मंथली Magzine पढ़ी थी, जून या जुलाई माह की मंथली Magzine, उसमें ये इसका जो डाटा दिया गया था वो आज ये दोबारा दिया गया। तो इस तरह से अगर आप अपना एक तरह से माइंड एक्टिव रखते हैं तो आपको पता रहेगा जो जुलाई में हुआ है वही अगस्त या सितंबर में भी रिपीट होता है, तो जिससे क्या होगा कि आपके लिए आसान हो जाता है। कर्मचारियों की कमी है ना, महिला कैदी में जैसे बाईस हजार नौ सौ अट्ठारह महिला कैदियों में से सोलह सौ पचास महिला कैदियों के अठारह सौ सड़सठ बच्चों के साथ जेलों में रह रही है ना। महिला विशेष जेलों की संख्या कम है, तो इस वजह से महिला कैदियों को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। जेल बजट जेल बजट भी जीरो परसेंट छः प्रतिशत ही कैदियों के लिए है, है ना, एक प्रतिशत उनके कल्याण समेत गतिविधियों पर खर्च हो जाता है। तो ये है। अब हमारा पांचवा टॉपिक जो है, वर्ष 2014 से पहले भ्रष्टाचार के मामले में दोषी लोक सेवकों की गिरफ्तारी में संरक्षण नहीं मिलेगा। तो दिल्ली पुलिस विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस की धारा छह को असंवैधानिक घोषित कर दिया गया है ना, जिसे पूर्व प्रभाव से लागू होगा, अर्थात 2014 से पहले के भ्रष्टाचार के मामलों पर भी इसका निर्णय लागू होगा। तो ये उसके लिए है। तो इसके मुख्य बिंदुओं पर नजर डालेंगे तो क्या है कि कानून के संविधान भाग तीन के तहत गारंटीकृत किसी भी मौलिक अधिकार के उल्लंघन के आधार पर ऐसा संवैधानिक घोषित किया जाता है, तब ऐसे कानून को उसके बनने की तिथि से ही आरंभतः शून्य किया जाता है। तो ये हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा ये Polity एंड गवर्नेंस के चैप्टर कंप्लीट होता है। अब हम अगला जो देखेंगे वो अपना international relations के देखेंगे, तो चलिए उसको देखते हैं। तो हमारा जो इसका पहला टॉपिक है भारत और जी ट्वेंटी। जैसे आपको पता है कि वर्तमान में भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की है, तो इसमें इसका आयोजन नई दिल्ली में वसुधैव कुटुंबकम अथवा एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य की थीम पर किया गया। तो थोड़ा जी ट्वेंटी के बारे में हम देख लेंगे। तो जी ट्वेंटी के बारे में क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के एक महत्वपूर्ण मंच है। यह वैश्विक अर्थव्यवस्था के समक्ष उत्पन्न होने वाले सबसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करने के लिए नियमित रूप से बैठक करता है। इसकी उत्पत्ति कैसे हुई थी? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में एशियाई वित्तीय संकट के बाद इसका एक तरह से कह सकते हैं गठन किया गया था, जिसमें वित्त मंत्रियों, केंद्रीय केंद्रीय बैंक के गवर्नर के लिए वैश्विक स्तर पर आर्थिक और वित्तीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। इसका उद्देश्य क्या है कि यह सभी प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक मुद्दों पर वैश्विक अर्थव्यवस्था, वैश्विक व्यवस्था और गवर्नेंस को आकार को मजबूत देता है। कार्य में इसके शिखर सम्मेलन का आयोजन प्रतिवर्ष होता है। अध्यक्षता क्रमिक रूप से बदलती रहती है ना। ट्रॉइका अर्थात भूतपूर्व, वर्तमान और आगामी अध्यक्ष जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी में सहायक भूमिका निभाते हैं। वर्तमान ट्रॉइका में इंडोनेशिया, भारत और ब्राजील ब्राजील शामिल है, है ना। जी ट्वेंटी में दो समानांतर ट्रैक भी है, जैसे फाइनेंस ट्रैक और शेरपा ट्रैक। इसका कोई अस्थायी सचिवालय या स्टाफ नहीं है। तो सदस्य में आप ये देखेंगे कि यूएसए, चीन, यूके, भारत, इंडोनेशिया, यूरोपीय संघ, अफ्रीकी संघ, Germany, Brazil, France, Argentina, South Korea, Mexico, रूस और साउथ अफ्रीका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, तुर्की, इटली और सऊदी अरब, जापान जैसे देश इसमें शामिल हैं।
प्रतिनिधित्व में क्या होता है कि वैश्विक जीडीपी का 85 परसेंट इनका वो है, वैश्विक व्यापार में 75 परसेंट और विश्व की आबादी का टू टू बाई थ्री मतलब दो बटे तीन में निवास करती है। अभी जी ट्वेंटी जो शिखर सम्मेलन हुआ था उसके क्या परिणाम आए तो इसमें क्या था, जी ट्वेंटी ने दिल्ली के लीडर्स घोषणा पत्र को अपनाया गया है ना, ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस की शुरुआत की गई, मध्य भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा को समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया, अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य के रूप में अनौपचारिक रूप से शामिल किया गया। तो ये आपके जी ट्वेंटी के परिणाम आ गए। अन्य महत्व में देखेंगे तो वैश्विक वित्तीय स्थिरता का समर्थन करना, वैश्विक विकास के समक्ष विद्यमान चुनौतियों का सामना करना, मानव संसाधन एवं विकास रोजगार के लिए एक तरह से कह सकते हैं कि प्रतिबद्धता प्रकट की है, जिससे पच्चीस गुणते पच्चीस के लक्ष्य के नाम से भी जाना जाएगा। द्विपक्षीय संबंधों को बेहतर बनाना, ये जी ट्वेंटी के आउटकम्स हैं। अब भारत में जी ट्वेंटी की प्राथमिकताएं क्या है कि हरित विकास, जलवायु, वित्त और पर्यावरण के लिए जीवन शैली, त्वरित लचीला और समावेशी विकास, एसडीजी पर प्रगति और तेजी लाना, है ना, तकनीकी रूपांतरण और डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, इक्कीसवीं सदी के लिए बहुपक्षीय संस्थाएं और महिलाओं के नेतृत्व के विकास। तो ये भारत के लिए प्राथमिकताएं थी जी ट्वेंटी के बारे में। चुनौतियों में क्या है कि सदस्य देशों को अलग अलग हित और प्राथमिकताएं हैं, मतलब इनका हित एक साथ नहीं सकता है, जिससे क्या होता है विकसित कई कार्यों को मुश्किल बना देते हैं। प्रभावी सत्य का अभाव, क्योंकि यह समझौते कानूनी रूप से बाध्यकारी नहीं है। भू राजनीतिक दबाव, कई देशों के मध्य भू राजनीतिक दबाव है, जिससे सहयोग की भावना कमजोर होती है। वैश्विक चुनौतियों के प्रति प्रतिक्रिया और सीमित जवाबदेही, पारदर्शिता और बढ़ता संरक्षणवाद। विश्व की बड़ी अर्थव्यवस्थाओं के बीच संरक्षणवाद और व्यापार संबंधी तनाव की प्रवृत्ति बढ़ रही है। आगे की राह में क्या किया जा सकता है? आंतरिक संघर्षों से बचना, समावेशिता को लागू करना, ताकि जिससे क्या हो कि मंच पर उन सभी बातों को उठाया जा सके तथा उन पर भी विचार किया जा सके जो गैर सदस्य देशों और गैर सरकारी अभिकर्ताओं तक भी हो। प्रभावी क्रिया क्रियान्वयन हो ताकि शिखर सम्मेलन को मजबूत बनाया जा सके, निरंतरता बनाए रखे। तो ये हो गया। नई दिल्ली घोषणा पत्र ये क्या है, इसकी थीम क्या थी कि एसडीजी में प्रगति लाना है ना, जिससे विकास डेटा के लिए डी फोर डी का उपयोग पर जी ट्वेंटी के समर्थन किया गया, साथ ही विकास संबंधी क्षमता निर्माण के लिए डेटा पहल शुरू करने का किया गया। मजबूत संधारणीय और संतुलित समावेशी विकास, महिला सशक्तिकरण, एक अलग कार्य समूह बनाया जाएगा। इक्कीसवीं सदी के लिए बहुपक्षीय संसाधन जैसे यूएनजीए पचहत्तर बटे एक समझौता संपन्न हुआ। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सुधार करने की सिफारिश से है। प्रौद्योगिकी रूपांतरण और पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर डीपीआई। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 में वित्तीय समावेशन कार्य योजना पर सहमति व्यक्त की गई है ना। वैश्विक मूल्य श्रृंखलाओं की मैपिंग के हेतु जी ट्वेंटी जेनरिक फ्रेमवर्क अपनाने पर सहमति बनी है ना। स्टार्टअप ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप का गठन किया गया। तो ये जो हमने इतना तो ये पढ़ा है, तो ये आपके लिए एक तरह से कह सकते हैं कि अगर आपको ध्यान होगा तो हमने जुलाई और अगस्त के मंथली Magzine में इसकी एक बार चर्चा कर चुके हैं।
अंतर्राष्ट्रीय कराधान में क्या है कि द्विस्तंभ आधारित अंतर्राष्ट्रीय पैकेज पर प्रतिबद्धता की पुष्टि की। हरित विकास के लिए 2030 में नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को तीन गुना करने के प्रयासों में आगे बढ़ना है ना। सतत भविष्य के लिए हरित विकास समझौता, जिससे 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को तीन गुना प्रयासों को बढ़ावा देना है ना। 2030 से पहले लगभग पाँच दशमलव आठ और पाँच दशमलव नौ ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर के वित्त पोषण की आवश्यकता का उल्लेख किया गया है ना। साथ ही साथ resource efficiency, circular economy, industry coalition, travel for life जैसे पहले शुरू करने की बात कही गई है। ग्रह लोगों को शांति समृद्धि के लिए यूक्रेन मुद्दे पर आम सहमत और रूस यूक्रेन के युद्ध के वैश्विक अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव पर भी चर्चा की गई है। थीमेटिक रोड मैप के सिद्धांतों को बढ़ावा देना, सूचनाओं का एमएसएमई की पहुंच बढ़ाने के लिए जयपुर कॉल फॉर एक्शन को अपनाया गया है ना। ब्लू इकोनॉमी, महासागर आधारित अर्थव्यवस्था पर चेन्नई उच्च स्तरीय सिद्धांत को दस्तावेज को बनाया गया। G twenty global land initiative को मजबूती दी गई। खाद्य सुरक्षा पोषण पर डेक्कन उच्च स्तरीय 2023 प्रभावी किया गया। तो ये हमारा जी ट्वेंटी प्लस वन का दिल्ली घोषणा पत्र हो गया। अब ये दूसरा जो है मध्य भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा, तो ये क्या है कि India Middle East Europe economic corridor जो है, तो इसमें क्या है Greece, Israel, Saudi Arabia, Riyadh Saudi Arabia का, और कह सकते हैं सऊदी अरेबिया का हरद है ना, यूएई और अल गुहावत मुंबई, ये हमारा जो है इंडियन का जो मिडिल ईस्ट यूरोप का इकोनॉमिक कॉरिडोर है। तो ये क्या है कि पूर्वी गलियारा जो है यह भारत को अरब की खाड़ी से जोड़ेगा और उत्तरी गलियारा यह अरब खाड़ी से यूरोप को जोड़ेगा। तो इसका उद्देश्य क्या है, सीमा पार जहाज, रेल परागमन नेटवर्क का निर्माण करना, भारत, संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, जॉर्डन, इजराइल और यूरोप के बीच वस्तुओं और सेवाओं के परागमन व्यापार को व्यापार को सक्षम बनाएगा ये। साथ ही साथ रेल लाइन्स बिछाने के अलावा अन्य परियोजनाओं के भागीदारी के अन्य उद्देश्य हैं, जैसे विद्युत और डिजिटल कनेक्टिविटी के लिए केबल बिछाना तथा स्वच्छ हाइड्रोजन और के निर्यात के लिए पाइपलाइन बिछाना। यह परियोजना वैश्विक अवसंरचना और निवेश के लिए साझेदारी का हिस्सा रहेगा। 2021 में यूनाइटेड किंगडम में आयोजित जी सेवन शिखर सम्मेलन में भी इसकी घोषणा की गई थी। आईएमईसी का महत्व क्या है? वैश्विक कह सकते हैं कि वैश्विक व्यवस्था का झुकाव यूरेशिया की ओर करने में महत्वपूर्ण भूमिका होगी। व्यापार और सुविधा की पहुंच होगी, जिससे देशों के बीच व्यापार लागत में कमी आएगी, बाजार पहुंच को बढ़ावा मिलेगा, निवेश के अवसरों में भी वृद्धि होगी, क्षेत्रीय कनेक्टिविटी में वृद्धि होगी, आर्थिक एकीकरण जिससे क्या होगा, राजनीतिक सहयोग और भू राजनीतिक स्थिरता भी उत्पन्न होगी, संरक्षित क्षेत्रीय आपूर्ति श्रृंखला की स्थापना होगी, यह वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला को अधिक मजबूत बनाएगा। तो ये हो जाएगा। इसमें जो चुनौतियां हैं, अन्य ध्यान देने वाले जो पहलू हैं वो क्या क्या हैं, परियोजना से जुड़े जटिल भू राजनीतिक, जैसे इस गलियारे का विस्तार कई देशों के लिए किया जाना प्रस्तावित है। इस तरह अलग अलग राजनीतिक प्रणालियों और उन हितों वाले देशों को जोड़ना सबसे बड़ी चुनौती होगी।
मौजूदा प्रतिद्वंदिता जो है, चीन इस गलियारे का रणनीतिक रूप से प्रतिस्पर्धी देश है, है ना। ऐसे में व्यापार और निवेश के लिए अपने गलियारों की ओर मोड़ने की कोशिश कर सकता है। चीन के इस प्रयास को आईएमईसी की प्रभावशीलता कम होने की आशंका है। लॉजिस्टिक संबंधी चुनौती में क्या होगा कि विविध भौगोलिक क्षेत्र, विनियामकी प्रक्रियाओं, परिवहन प्रोटोकॉल, वित्तीय तंत्र और ढांचागत क्षमताओं वाले कई देशों को जोड़ने वाली एक मल्टी मॉडल नेटवर्क स्थापित करना चुनौतीपूर्ण होगा। सुरक्षा संबंधी चिंताएं हैं, आतंकवाद, राजनीतिक अस्थिरता, मल्टी मॉडल मार्गों में समस्या होगी और वित्तीय प्रतिबद्धताएं, जिससे क्या होगा कि इसके आने वाले महीने में अंतिम रूप दिए जाने की उम्मीद रहेगी। आगे की राह में क्या किया जा सकता है कि इस गलियारे के लिए सभी देशों के बीच संभावित संघर्षों को कम करने के लिए राजनीतिक संवाद और एकीकृत विजन स्थापित किया जाना चाहिए, है ना। सीमा शुल्क प्रक्रियाओं में विनियामकी फ्रेमवर्क समंजस्य स्थापित करना, रक्षा और सुरक्षा पर क्षेत्रीय सहयोग मजबूत करना और मजबूत वित्तीय ढांचा तैयार करना चाहिए। तो ये आगे की राह होंगी। हमारा जो अगला टॉपिक है, अफ्रीकी अफ्रीकी संघ जी ट्वेंटी का एक अस्थायी सदस्य बनाया गया, जैसे आपको तो पता होगा। तो इसमें क्या है कि यूरोपीय संघ के बाद जी ट्वेंटी का सदस्य बनने वाला अफ्रीकी संघ दूसरा क्षेत्रीय संगठन है। तो अफ्रीकी संघ, अफ्रीका यूनियन क्या है, इसके बारे में हम देखेंगे। तो ये क्या है, यह एक महाद्वीपीय संगठन है, है ना। अफ्रीका महाद्वीप के पचपन देश इस संघ के सदस्य हैं, है ना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, अदीस अबाबा, इथोपिया में इसका हेडक्वार्टर है। इसकी उत्पत्ति दो हज़ार दो में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनियन उन्नीस सौ तिरसठ उन्नीस सौ निन्यानवे की जगह पर स्थापित किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है कि नागरिक समावेशन और अफ्रीकी देशों के बीच सहयोग व एकीकरण द्वारा अफ्रीका की आर्थिक समृद्धि को बढ़ावा देना, है ना। इस समूह के देशों में कुल आबादी का एक दशमलव चार अरब और जीडीपी का थ्री ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर इसमें निवास करता है। ये अफ्रीकन यूनियन के बारे में ब्रीफ इंट्रोडक्शन हो गया। अब अफ्रीकी संघ को शामिल करने में महत्व क्या है, जैसे जलवायु परिवर्तनों को प्रभाव करने के लिए अफ्रीका की विशाल क्षमता का उपयोग करना, है ना। जैसे विश्व के साठ परसेंट नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन मौजूद है, इसमें महत्वपूर्ण तीस परसेंट से अधिक खनिज संसाधन विद्यमान है। जी ट्वेंटी की नीतियों और निर्णयों की विश्वसनीयता को बढ़ावा देना, जी ट्वेंटी की छवि का पुनर्निर्माण करना, है ना। भारत के लिए जैसे ग्लोबल साउथ की अभिव्यक्ति बनाना, भारत की आकांक्षाओं के अनुरूप यह कदम बहुध्रुवीय विश्व और अधिक न्यायसंगत व बहु प्रतिनिधि वाली अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए अपनी वैश्विक आकांक्षाओं के अनुरूप है, है ना। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य मिल सकती है, क्योंकि जी ट्वेंटी अफ्रीकी देश शामिल करने से इस दिशा में भारत को मदद मिल सकती है। संसाधनों का विद्युतीकरण होगा, जिससे क्या होगा कि अफ्रीकी एक संसाधन समृद्ध महाद्वीप है, जहां कच्चा तेल, गैस, दाल व लेटिल, चमड़ा, सोना, अन्य धातुएं मौजूद हैं, जिससे भारत को फायदा हो सकता है। अफ्रीका के लिए क्या है, इसमें समावेशिता, असंतुलन को दूर करने के लिए भी इसमें सही रहेगा। अफ्रीका की समृद्धि का संकेत भी बढ़ जाएगा। तो ये तरह से जी ट्वेंटी की प्रभाविता हो गई।
हमारा अगला जो टॉपिक है टॉपिक है वो है ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस। ये क्या है, इसको हम देखेंगे। भारत ने Singapore, Bangladesh, Italy, USA, Brazil, Argentina, Mauritius और संयुक्त अरब अमीरात के नेताओं के साथ मिलकर ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस की शुरुआत की है, जो एक जान के केंद्रीय भंडार और एक विशेषज्ञ के रूप में कार्य करेगा। इसका उद्देश्य क्या है? जैव ईंधन के उपयोग को बढ़ावा देना, इसके मंच के रूप में कार्य करना, जैव ईंधन क्षेत्र की प्रगति और इसे व्यापक रूप से अपनाने के लिए वैश्विक सहयोग को प्रोत्साहन देना। जीबीए के वर्तमान सदस्यों में देखेंगे तो जी ट्वेंटी के सात देश हैं, जैसे Argentina, Brazil, Canada, Bharat, Italy और दक्षिण अफ्रीका और संयुक्त राज्य अमेरिका, है ना। जी ट्वेंटी के चार आमंत्रित देश भी हैं, जैसे बांग्लादेश, सिंगापुर, मॉरिशस और संयुक्त अरब अमीरात। आठ देश ऐसे जो जी ट्वेंटी के सदस्य नहीं हैं, जैसे Iceland, Kenya, Guyana, Paraguay, Seychelles, Sri Lanka, Uganda और फिनलैंड और बारह अंतर्राष्ट्रीय संगठन। तो ये अब इसमें शामिल है। जीबीए का महत्व में देखेंगे तो जैव ईंधन के लिए एक बाजार को विकसित करना, जिससे वर्चुअल मार्केट प्लेस का निर्माण होगा, एक मजबूत मानक निर्धारित करना ताकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त मानकों, विनियमों को विकास और उसके अंगीकरण के कार्यान्वयन को सुविधाकरण करना, जलवायु संबंधी प्रयासों में योगदान करना, साथ ही साथ परिवहन क्षेत्र को विकार्बनीकृत करना। तो अब इससे जुड़ी चुनौतियां क्या हैं? स्पष्ट परिभाषा नहीं है इसमें कि संधारणीय ईंधन क्या है, इस पर सर्वसम्मति का अभाव है। प्रौद्योगिकी हस्तांतरण, जैसे कई विकसित देशों में अग्रणी अग्रणी प्रौद्योगिकी तकनीक को साझा नहीं करते, इससे वे विकासशील देशों के साथ साझा करने में अनिच्छा प्रकट करते हैं, जिससे समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। भू राजनीतिक प्रतिस्पर्धा, धीमी वृद्धि और उत्पादन संबंधी चुनौतियां, ये इसके समक्ष चुनौतियां हैं। निष्कर्ष में देखेंगे तो जीबीए गठबंधन को संधारणी दीर्घकालिक योजनाएं बनानी होगी, पर्याप्त निवेश करने होंगे, साथ ही साथ नवाचार को बढ़ावा देते हुए आपूर्ति श्रृंखला से जुड़ी समस्याओं का भी समाधान करना चाहिए ताकि सभी विवादों का त्वरित निपटान हो और सहयोग को भी प्रोत्साहन मिले। हमारा जो अगला टॉपिक है वह विश्व को एकजुट करने के रूप में, देश के रूप में भारत, है ना। तो ये चर्चा में क्यों है? तो इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि भारत ने जैसे जी ट्वेंटी का भी दक्षता की है, तो हमारा सम्मेलन क्या था? वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य भविष्य। तो इसका अवधारणा कहाँ से ली गई है कि विश्व एक परिवार है, यह पद सभी जीवों के जीवन के मूल तथा पृथ्वी पर परस्पर अंतर संबंध को पुष्टि करता है। जो वसुधैव कुटुंबकम जो लिया गया है विचारधारा, ये भारतीय उपनिषद से लिया गया है, जो प्रत्येक जीवित प्राणी की दिव्यता पर जोर देता है। तो ये उसके बारे में बताया गया। वैश्विक एकीकरण के लिए वसुधैव कुटुंबकम की विचारधारा का भी महत्व है। इसमें क्या है? प्रगतिशील सोच, ताकि सार्वभौम परिवार के रूप में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करना। उत्पत्ति में क्या होगा कि इसका उल्लेख जो है महोपनिषद में है, है ना। इस पर इस पद का उल्लेख हितोपदेश ग्रंथ में भी किया गया है और हितोपदेश की रचना नारायण पंडित ने की थी। यत्र विश्वस्य भवते नीडम, अर्थात एक छोटे से घोंसले से पूरा संसार समाहित हो सकता है, में वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा जो है प्रतिबंधित होती है। ये एक वैदिक श्लोक है, यत्र विश्वम भवतेक नीडम।
है ना। भारत कैसे वसुधैव कुटुंबकम की विचारधारा के माध्यम से विश्व को एकजुट के रूप में कार्य कर रहा है, जैसे पर्यावरण संरक्षण में वसुधा है जिससे हमारी पृथ्वी, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर में भारत ने पहचान, भुगतान और डेटा एक्सचेंज लेयर में युक्त अपने डीपीआई का निर्माण किया है। एनर्जी ट्रांजिशन में अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन, ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस जैसी पहलों के माध्यम से ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन का समर्थन किया है। समावेशी बहुपक्षवाद, जिसमें बहुपक्षवाद को बढ़ावा देने के लिए लगातार प्रयास कर रहा है। Voice of the global south शिखर सम्मेलन का आयोजन किया। इसके अलावा अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी के अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल का समर्थन किया है। क्षमता के निर्माण का तात्पर्य, जिसमें उन्नीस सौ चौसठ में भारत ने तकनीकी आर्थिक सहयोग कार्यक्रम के तहत एक सौ इकसठ भागीदारी देशों के दो लाख है ना अधिक पेशेवरों को लाभ हुआ। योग में जैसे संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस घोषित किया, जिससे क्या है कि एकजुट करने वाली समावेशिता, बंधुत्व और वैश्विक परिवार की संस्कृति को बढ़ावा मिला। देश के बिना किसी दबाव के दूसरे देशों को अपनी इच्छा अनुकूलन करने के लिए मानने की क्षमता और संस्कृत में क्या है कि अनूठी एवं विविधतापूर्ण संस्कृतियों को प्रदर्शित करने का अवसर प्रदान किया गया। अब ये तो हमने देख लिया। अब इसके समक्ष चुनौतियां क्या है, जैसे राष्ट्रीय हित को संतुलित करना जो सबसे बड़ा एक तरह से कह सकते हैं कि चुनौती है। सत्ता के अलग अलग केंद्र है ना, जो शिथिल विचारधारा के केंद्र है, परिवर्तन संबंधी मुद्दा, राजनीतिक, आर्थिक, अन्य शहर कौंसिल की पहचानने की जरूरत है। हार्ड पावर जैसे वसुधैव कुटुंबकम के विपरीत है ये, और पहचान की राजनीति जो ये भारत के समक्ष उत्पन्न चुनौती है। आगे की राह में क्या किया जा सकता है, सह अस्तित्व, लोगों के बीच एक जान, दूरी और भाषा को बाधाओं को दूर करना, बहुपक्षवाद को फिर से मजबूत करना, सांस्कृतिक तत्वों को बढ़ावा देना और समावेशी विकास करना। ये हम इस तरह से वसुधैव कुटुंबकम की कह सकते हैं कि थीम को बढ़ा सकते हैं। अगला जो हमारा टॉपिक है Bharat the voice of global south. तो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता में ग्लोबल साउथ के मुद्दों को आगे बढ़ाने में तथा उनका समर्थन करने में भी भारत ने इस मंच का उपयोग किया है। तो क्या है, ग्लोबल साउथ का पुरजोर समर्थन किसके द्वारा किया गया था, भारत के द्वारा। तो इससे क्या होगा, अफ्रीकी संघ को अस्थायी सदस्य दक्षता दिलाया है ना। ग्लोबल साउथ के निम्नलिखित मुद्दों को शामिल किया गया, जैसे बहुपक्षीय विकास बैंकों में सुधार करना, संप्रभु ऋण के उच्च स्तर का समानता करने वाले देशों के लिए ऋण प्रदान करना और जलवायु वित्त के लिए संसाधन जुटाना। तो ये जी ट्वेंटी के जी ट्वेंटी की अध्यक्षता वाली थीम वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, यह थीम विकासशील देशों के समावेशन का प्रतीक है। जैसे आप इसमें देख सकते हैं कि ये नॉर्थ और ये जो ग्लोबल साउथ है जो है ब्रांडेड ब्रांडेड लाइन जो दी गई वो आपके ग्लोबल साउथ का एक तरह से समर्थन करती है। ग्लोबल साउथ क्या है, तो ग्लोबल साउथ सामान्यतः विकासशील, अल्प विकसित या अविकसित देशों को व्यक्त करता है। इसी तरह यूएसए, कनाडा, यूरोप, रूस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड आर्थिक रूप से विकसित देश वाले ग्लोबल नॉर्थ का प्रतिनिधित्व करते हैं।
ब्रांट रिपोर्ट 1980 में ग्लोबल साउथ की अवधारणा का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया था। तो ये आपके लिए जानना जरूरी है कि ग्लोबल साउथ की अवधारणा का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ किया गया था, तो ब्रांड रिपोर्ट 1980 में। इसके समक्ष चुनौतियां क्या है? वैश्विक मंचों पर साउथ के देशों का, ग्लोबल साउथ के देशों का कम प्रतिनिधित्व है, है ना। ग्लोबल नॉर्थ के भूराजनीतिक संघर्ष वैश्विक स्तर पर निर्णय लेने की प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। मतलब जो ग्लोबल नॉर्थ में जितनी भी उठापटक होती है उससे पूरे विश्व प्रभावित होता है, लेकिन ग्लोबल साउथ में क्या हो रहा है उससे किसी को फर्क नहीं पड़ता। मानदंड संबंधी मुद्दों पर ग्लोबल नॉर्थ का अलग दृष्टिकोण होता है। ग्लोबल साउथ पर विषमतापूर्ण प्रभाव पड़ता है, जिससे जलवायु परिवर्तन अधिकांश वैश्विक चुनौतियों के कारण। भारत ने स्वयं को ग्लोबल साउथ के नेतृत्वकर्ता के रूप में कैसे स्थापित किया? बहुदिशात्मक कूटनीतिक सहभागिताएं स्थापित की, साथ ही आर्थिक एवं तकनीकी समृद्धि के पथ पर बढ़कर वैश्विक स्तर पर अपनी मजबूत साख बनाई है, है ना। साथ ही साथ वार्ताओं में साझा लेकिन विभेदक उत्तरदायित्व का समर्थन किया है। बहुपक्षीय संस्थानों को अधिक समावेशी बनाने के लिए उसमें सुधार का पुरजोर समर्थन किया और उदाहरण के तौर पर यह संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा की परिषद की अध्यक्षता के विचार कर रहा है। वैकल्पिक दृष्टिकोण प्रदान किया। ग्लोबल साउथ की क्षमता निर्माण के लिए भी ये कार्य कर रहा है। भारत संयुक्त राष्ट्र क्षमता निर्माण पहल की शुरुआत कर रहा है, जैसे इस क्षमता निर्माण और प्रशिक्षण कार्यक्रम, है ना, सॉरी प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जिससे क्या होगा, ग्लोबल साउथ के भागीदारी देशों के साथ भारत के विकास से संबंधित अनुभवों, सर्वोत्तम पद्धतियों और विशेषज्ञताओं को भी साझा किया जाएगा, जिससे सहयोगात्मक संबंध के लिए एक मंच भी प्रदान करता है। तो ये हमारा ग्लोबल साउथ के लिए हो गया। आगे की राह में क्या किया जा सकता है कि बहुपक्षीय मंचों पर ग्लोबल साउथ की चिंताओं को स्वीकार किया जाना चाहिए और उन पर विचार किया जाना चाहिए। कनेक्टिविटी अवसंरचना और प्रौद्योगिकी संरक्षण में निवेश करना चाहिए और वैश्विक व्यापार वैश्विक व्यापार एवं वित्तीय स्थानों के सुधार की आवश्यकता है। इसमें भारत का क्या प्रस्ताव है कि भारत ने four R response, recognise, respect और रिफॉर्म के वैश्विक एजेंडे का आह्वान किया, जिससे ग्लोबल साउथ के देशों की प्राथमिकताओं की ओर ध्यान देना और साथ ही साथ विभेदक उत्तरदायित्व का सिद्धांत सभी वैश्विक चुनौतियों पर लागू होता है, जिसे सभी देशों की संप्रभुता का सम्मान करना और मतभेदों एवं विवादों का शांतिपूर्ण तरीके से समाधान करना। तो ये हो गया। अब हमारा जो अगला टॉपिक है भारत और आसियान। तो क्या है कि जाकार्ता में क्या हो रहा है कि 20 में आसियान भारत शिखर सम्मेलन और 18वें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का हिस्सा लिया है भारत ने। तो आसियान क्या है, तो आसियान के बारे में देखेंगे तो यह उन्नीस सौ सड़सठ में आसियान घोषणा पत्र, बैंकॉक घोषणा पत्र हस्ताक्षर के बाद इसकी स्थापना हुई थी। इस घोषणा पत्र पर इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड ने हस्ताक्षर किए थे। तो इसके सदस्य देश कैसे हैं, जैसे Brunei, Cambodia, Indonesia, Myanmar, Laos, Vietnam, Thailand, Singapore, Philippines, Malaysia, ये इसके सदस्य देश हैं, है ना। तो इसके बारे में ये हो गया। इसका उद्देश्य क्या है? आर्थिक समृद्धि, सामाजिक प्रगति, सांस्कृतिक विकास में तेजी लाना, क्षेत्रीय शांति और स्थिरता को बढ़ावा देना, सक्रिय सहयोग और पारस्परिक सहायता को बढ़ावा देना, प्रशिक्षण और अनुसंधान सुविधाओं को एक दूसरे से सहायता करना।
संस्थागत तंत्र में आसियान की अध्यक्षता का प्रतिवर्ष चक्रीय आधारित पर आसियान की अध्यक्षता करते हैं या सदस्य देशों के अंग्रेजी नामों के वर्णमाला के आधार पर होता है ना। आसियान शिखर सम्मेलन नीति निर्माण करने वाला सर्वोच्च निकाय है। इसकी बैठकें वर्ष में दो बार आयोजित की जाती हैं और इसका सचिवालय कहाँ है? इंडोनेशिया के जकार्ता में। क्षेत्रीय सहयोग तंत्र में आसियान प्लस थ्री कॉरपोरेशन सदस्य देश में चीन, Japan, South Africa sorry South Korea और पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में आसियान के सदस्य जैसे ऑस्ट्रेलिया, चीन, Bharat, Japan, New Zealand, South Korea और रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका इसके क्षेत्रीय सहयोग तंत्र में आते हैं। तो इसके सम्मेलन के मुख्य परिणाम में एक नज़र डालेंगे तो क्या है कि बारह सूत्री प्रस्ताव किया है भारत ने एक तरह से भारत आसियान के सहयोग को मजबूत करने के लिए, जिसमें पहला क्या है, दक्षिण पूर्वी एशिया, भारत पश्चिम यूरोप को जोड़ने वाले मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी आर्थिक गलियारे का निर्माण, भारत के digital infrastructure, public infrastructure stack को साझा करना, डिजिटल भविष्य के लिए आसियान भारत कोष की स्थापना करना, साथ ही साथ डब्ल्यू एच ओ द्वारा विश्व स्वास्थ्य संगठन पारंपरिक चिकित्सा के लिए वैश्विक केंद्र तथा आपदा रोधी अवसंरचना का गठबंधन। और, और क्या किया गया है कि आसियान भारत वस्तु व्यापार समझौता, जिससे भारत ने ए I T I G A की समीक्षा को समयबद्ध तरीके से पूरा करने की आवश्यकता पर भी जोर दिया है ना। और इसके साथ साथ पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन के मुख्य परिणामों पर एक नजर डालेंगे तो पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन कार्य का आयोजन 2018 से 2022 के कार्यान्वयन की समीक्षा में की गई थी। साथ ही नई ए एस पी ओ ए को अपनाने का स्वागत भी किया गया है। तो भारत और आसियान के संबंधों का महत्व देखेंगे तो भू राजनीतिक महत्व में क्या है, Act East policy, Indo Pacific vision, स्थान जो है केंद्रीय स्थान है इसका। यह आसियान क्षेत्र में सभी के लिए सुरक्षा और विकास का एक तरह से योगदान देते हैं, जैसे सागर सुरक्षा के लिए हो गए, क्षेत्रीय एकीकरण और बहुपक्षीय सहयोग, आर्थिक सहयोग। वर्ष 2022-23 में भारत और आसियान के बीच एक सौ इकतीस दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार हुआ। 2022-23 में भारत वैश्विक व्यापार के आसियान के साथ किए गए हिस्सा जो है 11.3 प्रतिशत था। पूर्वोत्तर का विकास जैसे भारत, म्यांमार, थाईलैंड, त्रिपक्षीय राजकीय राजकीय राज, त्रिपक्षीय राजमार्ग, कलादान मल्टी मॉडल परियोजना। सुरक्षा में क्या किया गया है कि भारत और आसियान के बीच कार्य योजना में 2016 से 2025 के कार्यान्वयन के मध्य साझेदारी मजबूती, इससे आतंकवाद, हिंसक उग्रवाद और अंतर्राष्ट्रीय अपराधों के निपटने में भी मदद मिली है। चीन के प्रभाव को भी एक तरह से इस बढ़ते प्रभुत्व को संतुलित करना है। सॉफ्ट पावर के रूप में भी दक्षिण पूर्व एशिया एक उत्तम स्थान भारत के लिए है। अब भारत आसियान से संबंधित जुड़ी चिंता में महाशक्ति बनने की प्रतिस्पर्धा में जैसे हिंद प्रशांत क्षेत्र में स्थित है, है ना, जिसके कारण क्या हो रहा है कि यूएसए और चीन जैसी महाशक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा का मुख्य केंद्र बन गया है। व्यापार घाटा, आसियान के साथ भारत का व्यापार घाटा करीब पच्चीस दशमलव छिहत्तर बिलियन अमेरिकी डॉलर था। दो हज़ार बीस तेईस में यह बढ़कर तिरालीस दशमलव संतावन बिलियन डॉलर हो गया, अब जबकि यह दो हज़ार दस ग्यारह में मात्र पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर था। प्रतिस्पर्धी क्षेत्रीय समझौते जैसे क्षेत्रीय व्यापार आर्थिक भागीदारी तथा व्यापक और प्रगतिशील ट्रांस पैसिफिक समझौते पर जुड़ाव बढ़ रहा है, जिससे क्या हो रहा है कि पर्याप्त न ध्यान दिए जाने के कारण सीमित संसाधनों पर ही व्यय हो रहा।
बाजार तक पहुंच और कनेक्टिविटी का अभाव, परियोजनाओं में देरी और चीन के प्रभाव के कारण महत्वपूर्ण ये चुनौतियां उत्पन्न हो रही हैं। आगे की राह में क्या है कि व्यापक रणनीतिक साझेदारी के द्वारा भी इसे संतुलित किया जा सकता है। समुद्री सहयोग के लिए एक तरह से आसियान केंद्रित दृष्टिकोण को बढ़ावा दिया जा सकता है। मूल्य श्रृंखला पर एकीकृत करना और कनेक्टिविटी को बढ़ाना एक तरह से भारत आसियान संबंधों को मजबूत कर सकता है। सांस्कृतिक और शैक्षिक आदान प्रदान करना, सांस्कृतिक कार्यक्रमों, पर्यटन और शैक्षिक आदान प्रदान के माध्यम से सांस्कृतिक विकास को समझ को विकसित करना, साथ ही लोगों के बीच संबंधों को भी बढ़ावा देना। अब हमारा जो अगला टॉपिक है वो है आपके अब्राहम समझौता। तो अब्राहम समझौता क्या है कि अब्राहम समझौता के हस्ताक्षर पर तीन वर्ष पूरे हो गए हैं। तो ये क्या है कि यूएसए और यूएई और इसराइल के बीच एक सामूहिक समझौता है। इस समझौते में सितंबर 2020 में हस्ताक्षर हुए थे। बाद में सूडान, बहरीन और मोरक्को ने भी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो मोरक्को ने 2020 में, मिस्र ने उन्नीस सौ उन्यासी में, सूडान ने 2020 में, बहरीन 2020, यूएई 2020, जॉर्डन उन्नीस सौ चौरानवे और इसराइल, तो इन्होंने इस पर हस्ताक्षर किए। इसराइल और अरब देशों के बीच संबंधों को समान बनने का प्रतीक है ये जो है अब्राहम समझौता। तो उन्नीस सौ उन्यासी में मिस्र इसराइल के साथ शांति समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला पहला अरब राष्ट्र था। उन्नीस सौ चौरानवे में जॉर्डन ने भी इसराइल के साथ शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। हम इसका महत्व देखेंगे कि अब्राहम समझौते का महत्व क्या है। स्थिरता बनाए रखने में, जैसे कई विशेषज्ञों का मानना है कि अब्राहम समझौते को फारस की खाड़ी में स्थिरता को बढ़ाने, संघर्ष को रोकने के लिए एक सामूहिक सुरक्षा फ्रेमवर्क तैयार करने के लिए डिजाइन किया गया है ना। इजराइल फिलिस्तीन मुद्दे का समाधान, अरब देशों और इजराइल के बीच बातचीत का रास्ता खोलकर टू स्टेट सॉल्यूशन के मुद्दे को आगे बढ़ाए। आर्थिक महत्व में क्या है, जैसे 2021-22 में इजराइल और अन्य पश्चिमी एशियाई देशों के बीच व्यापार में चौहत्तर प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। धार्मिक महत्व भी है, ऐतिहासिक धार्मिक स्थलों जैसे यरूशलेम में अल-अक्सा मस्जिद की यात्रा करने है अन्य समुदायों को भी अनुमति दी जाए। प्रौद्योगिकी में भी सहयोग, जिससे prosperity green and blue agreement किया जाएगा। शिक्षा में क्या है कि यूएई ने कई छात्रों ने इजरायली विश्वविद्यालयों में नामांकन कराया है। अब अब्राहम समझौते से उभरती हुई विभिन्न जो चिंताएं हैं उन पर थोड़ा ध्यान देंगे। तो पहला है कि पश्चिमी एशिया में बदलते भू राजनीतिक गठबंधन, पश्चिमी एशिया का क्षेत्र जिससे क्या हो रहा है, ब्रिटेन और फ्रांस ने बीसवीं सदी की शुरुआत में कई देशों के साथ शासन किया था। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूएसए ने पश्चिमी एशिया पर अपने अधिकार क्षेत्र को लेना शुरू कर दिया और रूस और चीन की बढ़ती भागीदारी ने इस क्षेत्र में राजनीतिक परिदृश्य में नई चुनौतियां पैदा की। फिलिस्तीन का एक मुद्दा जो आपसी संघर्ष का मूल कारण है, है ना, ईरान के प्रति शत्रुता और चीन की सऊदी ईरान की नीति, जिससे क्या हो रहा है कि इजराइल चीन समझती सऊदी ईरान समझौते की चिंता की दृष्टि से देखता है।
आंतरिक विरोध भी इसमें बहुत महत्वपूर्ण चुनौती उत्पन्न करता है। निष्कर्ष में देखेंगे कि अब्राहम जो समझौता है वो पश्चिमी एशिया में शांति और स्थिरता को बढ़ावा देने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है, जिससे यह समझौता इसराइल और अन्य अरब देशों के बीच राजनयिक संबंध और आर्थिक सहयोग स्थापित करने के क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए खुला मंच। हमारा जो अगला टॉपिक है वो है भारत भारत सऊदी अरब, है ना। तो हाल ही में क्या हो रहा है कि क्राउन प्रिंस ने भारत सऊदी अरब रणनीतिक साझेदारी पर पहली शिखर सम्मेलन की बैठक सह अध्यक्षता की है। तो इसकी बैठक में मुख्य बात देखेंगे तो 50 बिलियन डॉलर की वेस्ट कोस्ट रिफाइनरी परियोजना को तेजी से पूरा करना, है ना। भारत सऊदी अरब और अबू धाबी के बीच एक सहयोगात्मक प्रयास बढ़ाना, है ना। इस बैठक से क्या होगा कि power grid, gas grid, optical grid, fibre network सहित अलग अलग अवसंरचनात्मक क्षेत्रों को विशेष सहयोग पर चर्चा की गई है। दोनों देशों में नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा, डिजिटलीकरण और इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण, द्विपक्षीय निवेश में भी वृद्धि करने और समुद्री जल अलवणीकरण आदि क्षेत्र में समझौते पर ज्ञापन में हस्ताक्षर किए गए हैं। अब भारत के लिए सऊदी अरब का क्या महत्व है? पहला है जैसे <clears throat> आर्थिक साझेदारी, जैसे कुल व्यापार का लगभग चार दशमलव पाँच पाँच तीन प्रतिशत था। ऊर्जा सुरक्षा, पेट्रोलियम उत्पादों की आपूर्ति का तीसरा बड़ा स्रोत। भूसामरिक लुक वेस्ट नीति का विस्तार करना भारत की प्राथमिकताओं में है, है ना। और प्रस्तावित भारत मध्य यूरोप, पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे पर सहयोग शामिल करना, है ना। संरक्षा और सुरक्षा, आतंकवाद और इसके वित्त पोषण के लिए साइबर सुरक्षा जैसे बीच रक्षा सहयोग पर महत्वपूर्ण, बहुपक्षीय मंचों पर संगठनों में साझा रुचि, व्यापार समझौते में भारत जीसीसी से मुक्त व्यापार समझौता वार्ता में तेजी लाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा। भारतीय प्रवासी, जैसे आपके सऊदी अरब में 2.4 मिलियन अधिक भारतीय प्रवासी भारत कार्यरत हैं। और साथ ही साथ सांस्कृतिक जुड़ाव, जैसे मक्का मदीना जैसे पवित्र शहर में जो वार्षिक हज और उम्र जैसे तीर्थ यात्राओं के लिए प्रसिद्ध है। अब इसके मध्य विद्यमान चुनौतियां गए, जैसे मध्य पूर्व में क्षेत्रीय संघर्ष जिससे जटिलता उत्पन्न हो रही है, प्रवासी संबंधी मुद्दे, रोजगार प्रदान करने में नीति और प्रवासियों का अधिक कर लगाने से बुरा प्रभाव पड़ रहा है, पाकिस्तान का प्रभाव, है ना, ऊर्जा निर्भरता, एशियाई प्रीमियम के नाम से अतिरिक्त शुल्क वसूल करते हैं और व्यापार घाटा लगभग अब भारत का व्यापार घाटा अब तक के उच्चतम स्तर में पहुंच गया। आगे की राह में क्या किया जा सकता है? संतुलित दृष्टिकोण, है ना, व्यापार और वाणिज्य से परे द्विपक्षीय जुड़ाव, श्रमिक कल्याण और आतंकवाद से निपटना। इस तरह से भारत और इसके संबंध को सुधारा जा सकता है। संक्षिप्त सुर्खियों में देखेंगे तो पहला है कि International Organisation for Legal Metrology certificate. तो क्या है कि भारत ने O I L M certificate जारी करने वाला प्राधिकरण बन गया है, जैसे थर्मामीटर, क्लिनिकल थर्मामीटर जैसे मापन उपकरणों के लिए ओ I L M प्रमाण पत्र जारी करने, पंजीकृत करने और उनका उपयोग करने तथा संबंधित परीक्षण या रिपोर्ट करने वाला इसमें होते क्या होगा, निर्यात में वृद्धि होगी, विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होगी और रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे। तो जो ओ I am L है उसकी स्थापना उन्नीस सौ पचपन में की गई थी। ये विनियमन, मानक और दस्तावेज संबंधित विकास करता है। इसके चौंसठ देश हैं और भारत इसका सदस्य देश है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कानून पर संयुक्त राष्ट्र आयोग, तो इसमें क्या है कि भारत ने प्रथम यूएनसीआई, यूएनसीआई ट्रायल भारतीय एशिया सम्मेलन का आयोजन किया है, जिसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ छियासठ में। यह संयुक्त राष्ट्र महासभा की एक सहायक संस्था है। इसका गठन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जुड़े कानूनों को अधिक सामंजस्य स्थापित करने तथा उनका एकीकरण के लिए किया गया था। इसमें सत्तर देश हैं और छह साल की अवधि के लिए इसके सदस्य चुने जाते हैं। भारत की अध्यक्षता सदस्यता अवधि जो है दो हज़ार अट्ठाईस तक है। तो यूएनसीआईटीआरएल जो है विश्व व्यापार संगठन का हिस्सा नहीं है। यह डब्ल्यूटीओ से व्यापार से जुड़े नीतिगत मुद्दों का निपटारा करता है। अंतर्राष्ट्रीय लेन देन में निजी भागीदारी पर लागू कानून लागू कानूनों से संबंधित मामलों को ये देखता है। अब है एल सिक्सटी नाइन समूह। तो एल डॉट सिक्सटी नाइन समूह ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद से सुधार की मांग की है। एल डॉट सिक्सटी नाइन क्या है? एक सुधार समर्थक समूह है। इसमें अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन, एशिया, प्रशांत क्षेत्र के विकासशील देश शामिल हैं। तो इस समूह ने यूएनएससी में व्यापक सुधार करने और बहुपक्षवाद को मजबूत करने के लिए साझा हित में एकजुट हुए हैं। इस समूह का भारत एक नेतृत्वकर्ता देश है। फाइव आइज अलायंस, ये क्या है कि USA, Canada, United Kingdom, Australia, New Zealand के बीच एक खुफिया साझा करने वाली एक संस्था है, है ना। इस साझेदारी के तहत उपयुक्त पांचों देशों को खुफिया एजेंसियां आपस में सिग्नल, सैन्य और मानव खुफिया जानकारी साझा करती हैं। तो इस तरह से हमारा आज का ये सेशन कंप्लीट होता है। अब कल के सेशन में हम इकोनॉमिक, एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक्नोलॉजी को कंप्लीट करेंगे। और साथ ही साथ आपको एक तरह से बता दूं कि जो आपकी वीडियो है इसके तहत से आपको फ़ायदा हो रहा है तो आप इसको कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें जिससे आपको भी लाभ हो और मुझे भी लाभ हो। तो आपको बने रहने के लिए धन्यवाद। इसी तरह आप अपना प्यार देते रहें।